हेलो अब्रिवन स्वाइए एक और क्यूशन सौल्ब करते हैं इस बार का क्यूशन है find the period of fx is equal to fractional part of x plus fractional part of x plus 1 by 3 plus fractional part of 2 by 3 ओके सो यहाँ पर हमें function given है और इसका हमें period find out करना है सबसे पहली बात यहाँ पर fractional part of x दे रखा है हमें यह पता है कि अगर कोई भी number हो suppose हमने number x लिया है तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं इसको लिख सकते हैं greatest integer of x and plus fractional part of x यहाँ से आप fractional part of x बराबर क्या लिख सकते हो so this is equal to x minus greatest integer of x यहाँ से एक चीज आपको पता होगा कि fractional part of x का value या तो 0 होगा या फिर 1 से छोटा होगा है ना इसी के बीच में इसकी value lie करती है अगर आप यहाँ पर fx को देखो तो fx को हम क्या लिख सकते हैं अगर इस चीज को use करें तो fx को क्या लिख सकते हैं x minus greatest integer of x ठीक है प्लस इसको क्या लिख सकते हैं x plus 1 by 3 minus greatest integer of x plus 1 by 3 correct है and plus फिर इसको क्या लिख सकते हैं x plus 2 by 3 and minus greatest integer of x plus 2 by 3 clear है हाँ तक हाँ अब यहां के बाद आप देखो क्या हो जाएगा x plus x plus x यह क्या हो जाएगा so this is equal to 3x यह आगा आपका 3x plus अब देखो यहां पर 1 by 3 है and 2 by 3 है तो 1 by 3 plus 2 by 3 क्या हो जाएगा 1 हो जाएगा और यहां पर minus greatest integer of x minus greatest integer of x plus 1 by 3 and minus greatest integer of x plus 2 by 3 हो जाएगा clear है अब यहां से अगर एक step और लिख लें तो यह क्या होजागा is equal to 3x plus 1 minus अगर आप यहां से common लेते हो तो क्या बनेगा greatest integer of x plus greatest integer of x plus 1 by 3 right and plus greatest integer of plus greatest integer of x plus 2 by 3 ठीक है अब यहां से एक of x plus 1 by n plus greatest integer of x plus 2 by n and plus so on यहां से चलता जाएगा अगर यह चलता जाए greatest integer of x plus n minus 1 by n तक है ना इसका value क्यों आता है है so this is equal to greatest integer of nx clear है अब अगर आप इस चीज को ध्यान दो यह वाला तो यह क्या है आपके पास greatest integer of x plus x plus 1 by 3 का greatest integer plus x plus अब देखो इस 2 को आप क्या लिख सकते हो क्या 3 minus 1 by 3 का greatest integer लिख सकते ना क्या इस पे base आ रहा है क्या इसको क्या लिख सकते हो अप nx का greatest integer तो यहां पर n क्या है इंच्छ producers आपके और n यहां पर MATT और यहां पर पर क्या है एंच्छ तो 3 x इंच्री कर इंच्तरिंश इस पूरे पार्ट को आप क्या लिए सकते हो इस पूरे पार्ट को लिख सकते हो इसका मतलब अब हमारे पास जो फंक्शन आ गया वो फंक्शन क्या गया fx is equal to 3x 3x plus 1 ध्यान दीजिए 3x plus 1 and minus minus greatest अब आपको एक चीज़ पता है वो क्या है कि fx is equal to अगर आपके पास x minus greatest index of x है तो इसका जो period होता है वो period क्या होता है this is equal to 1 इसका period क्या होता है और हमें पता है एक चीज़ और कि अगर कोई function fx fx अगर आपका t का periodic है तो fx आपका किसका mod a का periodic होगा ठीक है अब यहाँ पर देखो देहां से आप इस function को इस function को अगर आप देखोगे तो अगर यह fx is equal to इतना है तो आप यहाँ से f3x क्या हो जागा f3x क्या हो जागा आपका तो यह हो जागा 3x minus 3x का greatest index that means यह किसका periodic हो जागा तो यह periodic हो जागा 1 by 3 का यह किसका periodic हो जागा 1 by 3 का तो आप कह सकते हो कि यह जो function होगा यह जो function होगा या फिर इसके बारे में कह सकते हो यह किसका periodic होगा so 1 by 3 का constant से मतलब नहीं होता है बस हमें यह दियान देना होता है तो इसका period कितना होगा तो आप कह सकते हो period is equal to 1 by 3 यह हो जागा आपका final answer I hope आपको यह solution समझ में आया होगा फिर मिलते आपसे next video में अगले equation के साथ तब तक take care thank you